Hello students, welcome to Utkarsh classes. आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, और ये चीज़ आपको एकदम पता होनी चाहिए। आप अगर the Hindu पढ़ रहे हैं, आपकी vocabulary जो है वो उस लेवल पे, उस पेस से इम्प्रूव नहीं हो रही है जिस पेस से इम्प्रूव होनी चाहिए, तो ये वीडियो आपके लिए, इसे गौर से देखें। और अगर आपके पास में समय कम है तो आप 1.5x या फिर 2x पे चला के देख सकते हैं, पर इसको मिस बिल्कुल भी नहीं करना। इस पूरे के पूरे जो, अ, सेगमेंट है, जो पूरा पूरा वीडियो है, इसे मिस बिल्कुल नहीं करना है। और नोट डाउन करके अपने पास में भी रखना, एक चेकलिस्ट बना के रखनी है क्या आपने ये सारी चीज़ें की या नहीं। The Hindu को पढ़ के अपनी vocabulary को कैसे इंप्रूव करना है ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों ने इस चीज़ को मुझसे पूछा है कि हाँ भाई सर, हम the Hindu से ही क्यों पढ़ें या फिर हम डिक्शनरी क्यों नहीं रटना, रटना चालू कर दें। तो सबसे पहली चीज़, the Hindu जरूरी नहीं है, आप कोई भी न्यूज़पेपर ले सकते हैं। The Hindu सबसे ज़्यादा, अ, परस्यू किया जाता है, सबसे ज़्यादा पढ़ा जा रहा है, जो भी जितने भी एकेडमिशियंस हैं, बाकी लोग हैं, या फिर जो हमारे क्वेश्चन पेपर सेट हो रहे हैं, तो इसमें से काफ़ी आर्टिकल आ रहे हैं। तो इसे एक अच्छा पेपर, एक स्टैंडर्ड पेपर माना जाता है। अदरवाइज आप इंडियन एक्सप्रेस हुआ या फिर इकोनॉमिक टाइम्स हुआ, हिंदुस्तान टाइम्स हुआ, टाइम्स ऑफ इंडिया हुआ, कोई भी पेपर पढ़ सकते हैं। सभी पेपर्स के ऊपर ये वाली चीज़ जो है ये अप्लाई होगी, जो सारी चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। पहला स्टेप है कि रीड रेगुलरली। ये वाली चीज़ बहुत ज़्यादा जरूरी है। आप रेगुलर पढ़ें, ऐसा नहीं है कि एक दिन पढ़ेंगे, दो दिन पढ़ेंगे फिर आपको, अ, चीज़ें समझ में आने लगेगी। आप रेगुलर पढ़ेंगे ना तो लास्ट में जाके कहीं दो तीन महीने बाद में आपको इसका रिजल्ट पता चलेगा। और आज जब मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, करीब करीब पांच महीने हमारे पास में क्लैट एग्जाम के लिए बचे हुए हैं, तो आपके पास में एम्पल टाइम है। अगर अभी से आप यूज करते हैं ना, अ, इस सारी टेक्निक्स को, तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, बहुत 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 अच्छा कर सकते हैं। तो आप the Hindu newspaper को रेगुलरली पढ़ें और रेगुलरली पढ़ने के साथ में अपने अंदर आप ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट को देख सकते हैं। तो सबसे पहली चीज है आपको रेगुलर रहना है, कंसिस्टेंट रहना है। जब आप रेगुलर रहेंगे और कंसिस्टेंट रहेंगे तो फिर आपको रिजल्ट जो है वो साथ ही साथ मिलता रहेगा। अब पढ़ने के बाद में आपको कुछ ऐसे वर्ड्स मिलते हैं जो कि आपको समझ में नहीं आते हैं, या फिर वर्ड्स अगर समझ में आ भी जाएं तो वो कॉन्टेक्स्ट की वजह से समझ में आते हैं, आपको अदरवाइज उस वर्ड का मीनिंग नहीं पता है। तो आप एक डिक्शनरी अपने पास में रख सकते हैं। देखिए डिक्शनरी क्या है ना कि एक थोड़ा सा ऑर्थोडॉक्स कॉन्सेप्ट भी होता चला जा रहा है। आपके पास में ऐप भी हो सकती है, आपके पास में ऐप भी हो सकती है। अगर अदरवाइज आप सिंपल गूगल सर्च से भी पता लगा सकते हैं। बट अगर इंटरनेट कनेक्शन वगैरह बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं है तो गूगल सर्च जो है आपकी पढ़ने की स्पीड को रोक सकता है। तो आपके पास में जब भी कोई एक नया वर्ड आए ना, जब भी कोई एक नया वर्ड आए, उसका मीनिंग जानने के लिए आप क्यूरियस जरूर रहें। वो उसका मतलब क्या होता है वो जानने के लिए आप क्यूरियस जरूर रहें। आप वर्ड की मीनिंग को जरूर निकाल के रखें।
मीनिंग पता पड़ जाएगा तो उसका यूसेज भी पता पड़ जाएगा कि कहाँ वो यूज होता है, ठीक है। जैसे हैड कई बार ना वर्ब की, हेल्पिंग वर्ब की तरह भी काम करता है और वर्ब की तरह भी काम करता है, तो आपको यूसेज भी पता होना जरूरी है। तो इसलिए ये सारे यूसेज भी आपको पता चल जाए, इसके लिए आपके पास में डिक्शनरी होना बहुत जरूरी है। या तो डिक्शनरी रख लीजिए, फिजिकल डिक्शनरी, या फिर ऐप के अंदर डिक्शनरी रख लीजिए, या फिर सिंपल गूगल सर्च से भी आपका काम चल जाएगा, इससे भी आपका काम चल जाएगा। पर इंटरनेट कनेक्शन ना होने की स्थिति में गूगल सर्च जो है आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल पैदा कर सकता है। अगला आपका स्टेप होगा कि अब ये वर्ड का मीनिंग जानना नहीं है, इस मीनिंग्स को राइट डाउन करना है, मीनिंग को राइट डाउन करना है। और जब एक मीनिंग के नीचे दूसरी मीनिंग आती जाएगी तो आपके पास में एक लिस्ट बन जाएगी। आपके पास में क्या बन जाएगा, एक लिस्ट बन जाएगी। तो क्रिएट vocabulary आपको मेंटेन करनी है डेली अपनी लिस्ट को, ताकि आपके पास में, अब ऐसा तो है नहीं कि मुझे पूरी दुनिया में एक ही वर्ड नहीं आता, मुझे ये नहीं आता, मुझे ये नहीं आता, ये नहीं आता, ये नहीं आता, और ये इसका मीनिंग है, ये मीनिंग है, ये मीनिंग है, ये मीनिंग है, ये यूसेज है, ये यूसेज है, ये यूसेज है, ये यूसेज है। तो ये सारी की सारी चीज़ें, ये सारी की सारी चीज़ें क्या होंगी, आपको हेल्प करेंगी बाद में, बाद में आपको हेल्प करेंगी, या फिर आपके पास में एक जगह अगर रखी रहेगी ना तो वो आपको हेल्प करेगी। अब इसके अंदर क्या होता है कि ऑफलाइन में जैसे काफ़ी बच्चों का चेक करते हैं हम लोग, बहुत बच्चों को चेक करते हैं कि हाँ भाई इंग्लिश के लिए आपने vocabulary की अपनी लिस्ट बनाई होगी, वो कहाँ पे है, तो वो दिखाते हैं बच्चे। मैं पर्सनली क्या सजेस्ट करता हूँ ना, छोटी मोटी कॉपी में या रफ कॉपी टाइप में ना बनाए, एक डायरी बना ले। थोड़ा सा खर्चा है I know, पर एक डायरी के अंदर लिखें। आप एक डायरी मेंटेन करिए लिस्ट के लिए ना, जिसके जो कवर है वो बहुत हार्ड हो, बहुत मतलब, क्योंकि ये डायरी आपके साथ अब जीवन भर रहने वाली है। मैं जब तैयारी कर रहा था अपने क्लैट की ना, तब मैंने भी एक डायरी बनाई थी, जीके के लिए अलग बनाई थी और vocabulary के लिए अलग बनाई थी। अभी काफ़ी टाइम से मैंने उन्हें देखा नहीं है, पर उसे जब भी मैं देखता हूँ दिवाली की सफाई में या फिर कभी भी मैं देखता हूँ, जब भी पुरानी कबर्ड खोलता हूँ, कार्टन के अंदर से वो निकलती है, तो वो बहुत खुशी देती है। और प्लस मैं उससे पलटता हूँ ना तो मुझे याद आता है कि एक टाइम में मुझे इस वर्ड का मतलब भी नहीं पता था। तो अपनी खुद की जो आप ग्रेजुअल डेवलपमेंट है ना, उसे भी आप ट्रैक कर पाएंगे, उसे भी आप देख पाएंगे। जैसे मान लीजिए कि आज फर्स्ट डे है तो फर्स्ट डे को मुझे 50 वर्ड नहीं आ रहे हैं, सेकंड डे है मुझे 40 वर्ड नहीं आ रहे थे क्योंकि 10 वर्ड पहले मेरे हो चुके हैं, फिर 30 वर्ड नहीं आ रहे, फिर लास्ट में जाते जाते 2-3 महीने बाद ये होगा कि आपके पूरे पेपर में से 10-15 ही नए वर्ड आपको मिलेंगे जो कि आपको ना पता हो। तो इसको लिस्ट बनाएं और एक डायरी मेंटेन करें बच्चों, खाली कॉपी नहीं। मेरा सजेशन है कि डायरी मेंटेन करें, हालांकि फर्क नहीं पड़ता है कि आप रफ कॉपी में लिख रहे हैं कि डायरी में लिख रहे हैं, पर चूंकि आपके पास सेफ रहे इसलिए मैं डायरी आपको सजेस्ट करता हूं। नेक्स्ट देखिए, कई बार ना मीनिंग काफी नहीं होती है तो आपको ना कुछ वर्ड्स के कॉन्टेक्सचुअल अंडरस्टैंडिंग की बहुत जरूरत पड़ती है। तो कॉन्टेक्सचुअल अंडरस्टैंडिंग जो है वो आपको सेंटेंस पढ़ के पता पड़ेगी, सेंटेंस पढ़ के पता पड़ेगी। तो कॉन्टेक्चुअल मीनिंग अगर किसी चीज की एक्चुअल मीनिंग और कॉन्टेक्चुअल मीनिंग अगर अलग है तो फिर जैसा अभी रिसेंटली आर्टिकल आया था, इंडिया जो ऑयल परचेज कर रहा है रशिया से, और फिर उसके बाद में उस पेट्रोलियम को प्रोसेस करके पेट्रोकेमिकल से या पेट्रोलियम प्रोडक्ट है बाकी कंट्रीज को क्या कर रहा है, एक्सपोर्ट कर रहा है। तो इंडिया एक लॉन्ड्रोमैट की तरह काम कर रहा है। किसकी तरह काम कर रहा है? लॉन्ड्रोमैट की तरह काम कर रहा है। तो यहां पे कॉन्टेक्चुअल मीनिंग क्या होगी कि इंडिया जो है उस सैंक्शन के ऊपर धुलाई कर दे रहा है। असल में लॉन्ड्रोमैट क्या होता है कि जहां पे ऐसी एक जगह जहां पे काफी सारी वॉशिंग मशीन्स लगी हुई है, लॉन्ड्री के लिए जगह बना रखी है, उस दुकान को हम लोग क्या कहते हैं, लॉन्ड्रोमैट कहते हैं। जहां पे आपने देखा होगा हॉलीवुड मूवीज के अंदर एक सिक्का डालते हैं, अपना कपड़ा धोते हैं, वापस निकालते हैं, ले जाते हैं, तो उस जगह को कहा जाता है लॉन्ड्रोमैट। तो जहां पे रशियन ऑयल्स को साफ करके उसको रशिया का वो ऑयल है ये टैग मिटा के और फिर वापस बेचा जाए तो लॉन्ड्रोमैट। तो यहां पे कॉन्टेक्चुअल मीनिंग का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। तो कई बार सेंटेंस के अंदर कॉन्टेक्चुअल मीनिंग क्या होती है वो भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है, वर्ड खाली याद करने से नहीं होगा, वर्ड की वर्ड की जो फैमिलीज हैं उसे भी आपको याद करना होगा। जैसे एक एग्जांपल यहां पे दिया गया है, कॉन्शियंटियस। ये क्या होता है, एक आदमी जो काम करने को लेके बहुत जिसमें लगन होती है ना, उस उस चीज को कहा जाता है कॉन्शियंटियसनेस। ठीक है, तो ये अगर मुझे रूट वर्ड एक पता पड़ गया तो ये कॉन्साइंस से निकला है। किससे निकला है? कॉन्साइंस से निका, निकला है। तो इससे और भी बहुत सारे वर्ड बन सकते हैं। तो एक रूट वर्ड मुझे पता पड़ गया, रूट वर्ड मुझे पता पड़ गया, और उसके बाद में मैंने क्या कहते हैं इसकी फैमिली से जितने वर्ड्स हैं वो भी मैंने निकाल लिए। तो इसकी फैमिलीज भी आप चाहें तो लिख के रख सकते हैं। एक मैं आपको सजेस्ट करूंगा नॉर्मन लुइस की word power, word power made easy नाम की एक नॉर्मन लुइस की बुक आती है। इस बुक को आप ले सकते हैं। ये आपको ना रूट वर्ड और उसकी जो फैमिली के अलग-अलग वर्ड्स हैं उनसे काफी अच्छे से आपको इंट्रोड्यूस करवाती है। तो आप ये भी यूज कर सकते हैं, इस बुक को भी यूज कर सकते हैं, ये भी आपको काफी हेल्प करेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, आप flashcards भी बना सकते हैं। ठीक है, क्योंकि क्या होता है ना, जब आप कॉपी से या अपनी डायरी से याद करेंगे ना तो आपको कई बार ना पता होगा कि इस वर्ड के नीचे ये वर्ड आने वाला है, ठीक है, या फिर आपके सामने आंसर लिखा हुआ है तो एट अ ग्लांस दिख जाता है, तो आपको हेल्प मिल जाती है। फ्लैश कार्ड में क्या होता है कि आपने अगर यहां लिख रखा है वर्ड तो इसके पीछे इसका मीनिंग लिख के रखिए। तो आपने जैसे ही वर्ड उठाया आप याद करेंगे कि इसका मीनिंग क्या है। जैसे ही आप मीनिंग याद करेंगे, अगर आपको नहीं आता है तो आप पलट के देखेंगे, ठीक है, और अगर याद आ जाता है और पलट के देखेंगे सही होगा तो आपको मोटिवेशन मिलेगा। तो आप अपने खुद के flashcards भी जनरेट कर सकते हैं। flashcards जो है वो क्या होते हैं, सिंपल, ये आगे कुछ लिखा हुआ है, उसके पीछे कुछ इसका मीनिंग लिखा हुआ है। आगे वर्ड लिख देंगे और उसके पीछे बैक साइड में उसका मीनिंग लिख देंगे, उसका मीनिंग लिख देंगे। और खाली मीनिंग लिखने से काम ना बने, खाली मीनिंग लिखने से काम ना बने तो आप क्या कहते हैं, इसके अंदर अलग-अलग चीजें भी लिख सकते हैं। अलग-अलग चीजें कैसे हो जाएगी, जैसे ये नाउन है कि प्रोनाउन है, क्या है, ठीक है, एडजेक्टिव है, वो लिख सकते हैं, क्या है ये लिख सकते हैं, प्लस इसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी लिख सकते हैं। तो और भी बहुत सारी चीजें आप फ्लैश कार्ड के अंदर लिख सकते हैं। आगे वर्ड हो गया और पीछे मीनिंग प्लस और भी बहुत सारी चीजें लिख सकते हैं जो कि आपको बार-बार हेल्प करेगा। और ये मेहनत एक बार की है। दिन के अगर मान लीजिए कि 25 वर्ड बन रहे हैं, दिन के मान लीजिए 25 वर्ड बन रहे हैं, तो और आपने 30 मिनट या फिर 40 मिनट के अंदर अपने फ्लैश कार्ड और अपनी डायरी तैयार कर ली, तो उसके बाद आप रिवाइज 5-6 मिनट में भी कर सकते हैं, है ना। तो मेहनत एक बार की है, तो आप इससे घबराएं नहीं। नेक्स्ट देखिए, कुछ ना काफी सारे ऐप्स आते हैं। अब यहां पे हम लोग the Hindu से थोड़ा सा आगे आ चुके हैं। काफी सारे ऐप्स आते हैं, ऐप को यूज कर सकते हैं जिसके अंदर गेम्स के थ्रू, जिसके अंदर गेम्स एंड क्विज के थ्रू आपको नए वर्ड सिखाए जाते हैं, आपको नए वर्ड सिखाए जाते हैं। तो इसको भी आप यूज कर सकते हैं ऑनलाइन गेमिंग या फिर क्विजिंग ऐप के थ्रू। या फिर एक और चीज करिए जो कि मैं भी काफी टाइम पहले करता था, टू बी वेरी फ्रैंक अभी काफी टाइम से मैं नहीं कर पा रहा हूं, बट अपने जर्नल्स को मेंटेन करना। जर्नल मतलब हम लोग कॉमन लैंग्वेज में उसे बोलते हैं डायरी, ठीक है, डेली की जो डायरी है, या फिर इसको कहिए आप अपना जो पर्सनल जर्नल है, इसको आप प्रिपेयर करिए। अब इसके अंदर पूरे दिन में, पूरे दिन में क्या-क्या हुआ, डेली रूटीन लिखिए, डेली रूटीन लिखिए, और उसके अंदर जो न्यू वर्ड्स आपने आज पढ़े हैं, न्यू वर्ड्स आपने जो आज पढ़े हैं, उन्हें अपनी राइटिंग के अंदर अप्लाई करने की कोशिश करिए। उसे एक पन्ना लिखिए और उसके अंदर अप्लाई करने की कोशिश करिए। अब इससे दो फायदे हैं। क्या होता है, आप तो एक पूरा दिन, पूरा दिन आपने क्या किया, आप उसे रिवाइज करते हैं, उसे आप क्या करते हैं, उसे आप रिवाइज करते हैं। प्लस इससे आपका माइंड शार्प होगा, इससे आपका माइंड शार्प होगा। और दूसरा, आपके जो वर्ड्स आपने लर्न किए हैं, वर्ड्स जो आपने लर्न किए हैं वो और ज्यादा मजबूत हो जाएंगे, वो और ज्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे आपकी मेमोरी में।
ये भी आपको एक फायदा हो जाएगा, ठीक है। तो अपना जर्नल भी आप मेंटेन कर सकते हैं जिसके अंदर जो वर्ड आपने सीखे हैं वो आप लिखें। नेक्स्ट देखिए, लोगों के साथ में डिस्कस करें, क्योंकि डिस्कस करने से क्या होता है, आपके दिमाग पे एक इम्प्रिंट बन जाता है, आपके दिमाग में क्या हो जाता है, एक अच्छी छाप हो जाती है। आपने बचपन में भी सुना होगा, आपको अगर कोई चीज या, ना याद हो रही हो या आपको कोई चीज बहुत अच्छे से याद करनी हो तो आप अपने दोस्त को वो समझाएं। जब आप अपने दोस्त को वो समझाते हैं तो आपके दिमाग में बहुत अच्छे से बैठ जाता है। तो ठीक वैसे ही अगर आपने कोई नया वर्ड, अ, सीखा है तो आपका एक जो पीयर ग्रुप है, हो सकता है एक ही आदमी हो, हो सकता है तीन चार लोग हों, उसके अंदर आपस में डिस्कस करें। अपने दोस्तों को टाइम पास की बजाय अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए और अपने दोस्तों की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए यूज करें। ये बहुत एक अच्छी चीज होती है। फिर उसके बाद में हमेशा जो मैं कहता ही कहता हूं, हम लोग स्वामी विवेकानंद या फिर हम लोग क्या कहते हैं उतने ज्ञानी पुरुष नहीं है कि एक बार पढ़ा और हमारी आइडेटिक मेमोरी है, हमें याद हो गया। हमें रिवाइज करना ही होगा, हमें रिवाइज करना ही होगा। रेगुलरली रिवाइज करें। एक बार लिख दिया अगर कॉपी के अंदर तो वो कॉपी में से अपने आप उठ के रात को आपके दिमाग में नहीं घुसेगा, उसे आपको रिवाइज करना पड़ेगा। तो रिवाइज भी करें टाइम टू टाइम, इससे आपको फायदा होगा, ठीक है। strong vocabulary है, बहुत strong vocabulary है, तो ये आपको अल्टीमेटली आपके एग्जाम्स के अंदर फायदा ही करेगी। सिर्फ एग्जाम में बच्चों फायदा नहीं करेगी, इसके अलावा आपकी पूरी लाइफ में आप आगे जाके लॉयर बनने वाले हैं, लॉयर की vocabulary जो है ना वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो आप कल को जाके बहुत अच्छा काम करेंगे, उसके लिए आपकी लैंग्वेज पे कमांड ना आपको बहुत जरूरी, आपको बहुत हेल्प करेगी। तो इसके लिए ना आज से काम चालू करें। अभी पांच महीने हैं हमारे पास में, पांच महीने के अंदर आप ये कर लीजिए, आपको बिल्कुल फायदा होगा। आपको याद रहेगा कि आपने एक वीडियो देखी थी और आपको उससे फायदा हुआ था। इसमें से काफी चीजें आपको पहले से पता है, कुछ चीजें हो सकता है आपको नहीं पता चले। ध्यान ये रखना है कि इंप्लीमेंट आज से ही करना है, आज से ही, कल से करूंगा नहीं, आज से ही। अगर आप ये वीडियो थोड़े दिन बाद देख रहे हैं तो फिर उसी दिन से आप चालू करें, अपने न्यूज़पेपर को उठाएं या फिर जो भी आप पढ़ते हैं उसे उठाएं और उसमें से वर्ड्स निकाल के साइड में रखना चालू कर दें और उसे रिवाइज करें, उसे यूज करें, उसके सिनोनिम, उसको एंटोनिम याद करें। ये सारी चीजें आपको हेल्प करेगी। तो I hope आपको ये पर्टिकुलर वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। ज्ञान की बात है, अपने दोस्तों तक भी पहुंचाएं, उनको भी अच्छा लगेगा, ठीक है। कि आप अपने दोस्त के साथ में सिंपल मीम वगैरह शेयर नहीं करते हैं, कुछ ज्ञान की चीजें भी शेयर करते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट ऐसे ही किसी सेशन के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।